मृत्यू वो एक ऐसा कड़वा सच है जिससे आप चाहकर बदल तो नहीं सकते लेकिन हाँ इसे समझ जरूर सकते हैं आज की अपने स्पेशल रिपोर्ट में हम आपको कुछ ऐसे इशारों के बारे में बताने जा रहे हैं जो हर मनुष्य को दिखाई देते हैं जब वो मृत्यू के निकट आने वाला होता है आपको बता दें कि शास्त्रों में भी ये माना गया है कि जब मनुष्य मृत्यू के निकट होते हैं तो यमराज उसे कई इशारे करते हैं कई ऐसे संकेत देते हैं जिससे पता चल सकते जाता है कि अब मृत्यू का समय निकट है और आज हम आपको उन्हीं संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं आपको ये बता दें कि उम्र बढ़ने के साथ ही शरीर भी कमजोर होने लगता है और शरीर में कई तरह के बदलाव बियाने शुरू हो जाते हैं और शरीर में होने वाले ये बदलाव इस दुनिया को छोड़कर जाने का सबसे बड़ा संकेत माना जाता है इसी के साथ कई बार हम लोगों को भायानक सपने आते हैं हलाकि ये सपने एक या दो बार आएं तो बड़ी आमसी बात है लेकिन अगर बार-बार लगातार भायानक ही सपने आते हैं और सपने में काला इंसान दिखाई देना यम्राज की ओर से भीजा गया संकेत माना जाता है इसलिए जिन लोगों को बार-बार बुरे सपने आए वो समझ जाएं कि अब उनका समय आ चुका है ब्रित्यों होने से पहले इंसान की भूग प्यास खतम हो जाती है और वो किसी भी तरह की चीज़ का सेवन करना बंद कर देता है इतना ही नहीं कई बार तो वेक्ति अपने प्रियेजनों से बात करना भी बन कर देता है और दुनिया से खुद को काट लेता है और एकांत में रहने लगता है आपको यहाँ पर यह भी बता दे कि जब आपको पूर्वज नजर आने रगे तो आप समझ जाए कि अब आप इस दुनिया को छोड़ कर जाने वाले हैं जिन लोगों को बार-बार सपने में पूर्वज दिखाई देते हैं और उन्हें वो अपने पास बुला रहे हैं तो इसका यह मतलब निकलता है कि अब उस वेक्ति के जीवन का अंत होने ही वाला है ऐसा भी माना जाता है कि जिस वेक्ति को पानी, तेल या फिर किसी भी तरल पदार्थ में अपनी परचाई दिखाई देना बंध हो जाती है तो उस वेक्ति की मृत्यू जल्दी ही हो जाती है बात करें अगर शिफ पुराण के बारे में तो शिफ पुराण के अनुसार जब किसी वेक्ति को अगनी का प्रकाश सही से नहीं दिख पाता तो समझ लीजिए अब उस वेक्ति की मृत्यू का समय बहुत निकट आ गया है और वो बहुत ही जल्द अब इस दुनिया को अलविदा कहने वाला है इसके अलावा जब इंसान की कॉंड़ी में राहू के तुशनी ग्रह की दिशा बुरी होती है तो ऐसे वेक्ति का दुनिया से अंत हो जाता है निक्स्ट इना इन स्प्रीच्वल से आर्थिक रिबोट